हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E thirty two Android mobile phone में आप जो है fast torch setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये fast torch setting जो है इनेबल करने के बाद किस तरीके से काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको जो है सबसे नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको सिस्टम का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिस्टम पर आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको सिस्टम के इस पेज में जेस्चर का ये ऑप्शन मिलेगा, जेस्चर पे आपको इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जेस्चर के इस पेज में सबसे नीचे ये फास्ट टॉर्च का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आपका फास्ट टॉर्च के इस पेज में ये बटन आपको मिल जाएगा, ठीक है। फास्ट टॉर्च ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन मिल जाता है, इस बटन को आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो ये आपकी fast torch setting जो आपकी इनेबल हो जाती है, ठीक है। अब ये सेटिंग इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑफ होगी, इस तरीके से स्क्रीन ऑफ होगी, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को चॉपिंग मोशन में दो बार इस तरीके से करना है, ठीक है। जैसे हम किसी चीज़ को कट करते हैं इस तरीके से दो बार आपको झटके से करना है अपने फ़ोन को इस तरीके से। तो इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल, आपके मोबाइल फ़ोन की जो टॉर्च होती है ये आपकी ऑन हो जाती है, ठीक है। और आप इस उसी प्रोसेस को आपको दोबारा से करना है इस, ठीक है। तो इससे होगा क्या कि आपके मोबाइल फ़ोन की जो टॉर्च होती है आपकी ऑफ हो जाएगी, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ fast torch setting enable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Motorola E thirty two Android mobile phone में। अब मैं आपको जो इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ, ठीक है, कि कैसे आप इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में ढूंढ सकते हैं। इसके लिए सेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे ऊपर आपको जो है ये सर्च सेटिंग दिखाई देता है, सर्च सेटिंग पे आपको इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है फास्ट टॉर्च। फास्ट टॉर्च आपको यहाँ पर जो है नेम यहाँ पर डाल देना है फास्ट टॉर्च। तो नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा फास्ट टॉर्च का, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको जो है शॉर्टकट तरीके से इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करके दिखाता है। तो ये मैंने आपको जो एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया fast torch setting को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।